Hello friends, good morning. आज है 13 जून 2021 और इस daily current affairs one liner Hindi की सीरीज़ में हम लोग टॉप current affairs को कवर करेंगे। दोस्तों, अगर आप हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें, क्योंकि आपकी सब्सक्रिप्शन ही हमारी ताकत है। साथ ही ऑल नोटिफिकेशन बेल आइकन को प्रेस कर दें ताकि आने वाली वीडियो का अपडेट्स आप सभी को प्राप्त होता रहे। आइए स्टार्ट करते हैं दोस्तों। पहला क्वेश्चन है कि 12 जून 2021 को मनाए गए विश्व बाल श्रम निषेध दिवस का थीम क्या था? तो थीम जो रहा वह act now end child labour. हर साल विश्व बाल श्रम निषेध दिवस 12 जून को मनाया जाता है। इसे अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन द्वारा लॉन्च किया गया था। विश्व बाल श्रम निषेध दिवस 2002 से शुरू किया गया था। अंतर्राष्ट्रीय श्रम संगठन का जो हेडक्वार्टर है वो जिनेवा स्विट्जरलैंड में है और इसकी स्थापना वर्ष 1919 में की गई थी। नेक्स्ट है 12 जून 2021 को रामकृष्ण मिशन की स्वामी का जो है वो निधन हो गया। उनका नाम क्या था? तो रामकृष्ण मिशन की स्वामी का जो नाम रहा वो रहा स्वामी शिवमयानंद जी महाराज। किस मंत्रालय ने एक महत्वपूर्ण कदम उठाते हुए युद्धों और अभियानों के इतिहास की संग्रहालय संकलन, प्रकाशन और उन्हें सार्वजनिक करने की नीति को मंजूरी दे दी है? रक्षा मंत्रालय। नेक्स्ट, किसने लिस्बन यूनिवर्सिटी स्टेडियम में 83.18 मीटर तक भाला फेंककर स्वर्ण पदक जीत लिया है? तो यह है नीरज चोपड़ा। अमेरिकी सीनेट ने किस पाकिस्तानी मूल के अमेरिकी नागरिक को न्यू जर्सी में डिस्ट्रिक्ट कोर्ट में नामांकन को मंजूरी दे दी है? तो यह है जाहिद कुरैशी। विदेश मंत्री एस जयशंकर किस देश के तीन दिवसीय दौरे पर जा रहे हैं? केन्या। भारतीय एथलेटिक्स महासंघ की घोषणा के अनुसार इंडियन ग्रांड प्री फोर का आयोजन 21 जून को कहाँ किया जाएगा? तो राष्ट्रीय खेल संस्थान पटियाला पंजाब में। 12 जून 2021 को किस प्रसिद्ध कन्नड़ कवि, नाटककार और दलित कार्यकर्ता का कोविड नाइन्टीन के कारण मृत्यु हो गई? तो ये थे सिद्धलिंगैया। कौन थे? सिद्धलिंगैया। 12 जून 2021 को स्वतंत्र भारत के किस पहले ओलंपियन का निधन हो गया? तो इनका नाम रहा सूरत सिंह माथुर।
नेक्स्ट, वर्ष 2020 में मिनेपोलिस में जॉर्ज फ्लॉयड की हत्या का वीडियो को फिल्माने के लिए किस 18 वर्षीय लड़की को प्रतिष्ठित पुलित्जर पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो ये हैं डार्नेलो फ्रेजियर। भारतीय मूल की किस अमेरिकी पत्रकार को अंतर्राष्ट्रीय रिपोर्टिंग के लिए पुलित्जर पुरस्कार से नवाजा गया है? यह है मेघा राजगोपालन। 12 जून 2021 को गुजरात आरएसएस की पूर्व प्रमुख का निधन हो गया, उनका क्या नाम था? तो अमृत भाई कादीवाला। भारतीय खाद्य निगम एफसीआई ने प्रधानमंत्री गरीब कल्याण योजना के तहत सभी राज्यों और केंद्र शासित प्रदेशों को कितने टन से अधिक मुफ्त खाद्यान्न की आपूर्ति कर दी है? तो ये सत्तर लाख टन। इस योजना के तहत 80 करोड़ लोगों को नवंबर 2021 तक इसका लाभ दिया जाएगा। इस योजना के तहत राष्ट्रीय खाद्य सुरक्षा अधिनियम 2013 के अंतर्गत प्रत्येक लाभार्थी परिवार के सदस्य को प्रति महीने पाँच किलोग्राम चावल या गेहूं मुफ्त प्रदान किया जाता है। नेक्स्ट, वित्त मंत्री निर्मला सीतारमण ने किस एंटी फंगल और एंटीवायरल दवाई को जीएसटी के दायरे से बाहर कर दिया है? तो ये हैं एम्फोटेरिसिन बी तथा टोसिलिजुमैब। गंभीर मामले में उपचार में इस्तेमाल होने वाली एंटीवायरल दवाई रेमडेसिविर पर जीएसटी की दर 12% से घटाकर 5% कर दी गई है। नेक्स्ट, प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी 14 जून को मरुस्थलीकरण, भूक्षरण और सूखे पर एक उच्च स्तरीय संवाद कार्यक्रम मुख्य वक्ता के तौर पर ऑनलाइन कहाँ संबोधित करेंगे? तो यह यूनाइटेड नेशन संयुक्त राष्ट्र में। संयुक्त राष्ट्र में भारत के अस्थायी दूतावास ने कहा है कि प्रधानमंत्री संयुक्त राष्ट्र मरुस्थलीकरण प्रतिरोध भागीदारी सम्मेलन that UNCCD के चौदहवें सत्र के अध्यक्ष के तौर पर कार्यक्रम की शुरुआत करेगी। सातवें अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस के सिलसिले में एक कार्यक्रम के दौरान किस मोबाइल ऐप की शुरुआत की गई है? तो इस मोबाइल ऐप का नाम है नमस्ते योग। इस कार्यक्रम का आयोजन आयुष मंत्रालय ने मोरारजी देसाई राष्ट्रीय योग संस्थान के सहयोग से किया था। कनाडा जी सेवन देशों संकल्प के हिस्से के रूप में विकासशील देशों को कोविड नाइन्टीन की वैक्सीन कितनी खुराक दान में देगा? तो 10 करोड़ यानी एक अरब। जी सेवन कंट्री में United Nation, Canada, France, Germany, Italy, Japan तथा यूनाइटेड किंगडम आते हैं।
अमेरिका के राष्ट्रपति जो बाइडन ने अब नौसेना से सेवानिवृत्त किस कमांडर को अमेरिकी नौसेना प्रमुख के पद के लिए नामित किया है? तो ये हैं कार्लोस डेल टोरो। नेक्स्ट, किन पांच देशों को संयुक्त राष्ट्र सुरक्षा परिषद की अस्थायी सदस्य के रूप में दो वर्ष के कार्यकाल के लिए चुना गया है? तो यह है ब्राजील, अल्बानिया, गैबान, घाना और संयुक्त अरब अमीरात। हॉकी को बढ़ावा देने के लिए खेल और युवा मामलों के मंत्री राणा गुरमीत सिंह सोढ़ी ने आज ओलंपियन सुरजीत हॉकी स्टेडियम में एस्ट्रोटर्फ बिछाने के लिए कितने करोड़ की एक बड़ी योजना की शुरुआत की है? तो ये है साढ़े चार करोड़। नेक्स्ट, 12 जून 2021 को किसने दूसरे ग्रैंड स्लैम फ्रेंच ओपन का खिताब जीत लिया है? तो यह है बारबोरा क्रेजिकोवा चेक गणराज्य की, जबकि उप विजेता रहे अनस्तासिया पावल्यूचेंकोवा जो कि रसिया के रहे। नेक्स्ट, 11 जून 2021 को खेले गए ढाका प्रीमियर लीग के दौरान अंपायरों के प्रति गुस्से वाले व्यवहार के कारण किसे चार मैचों का प्रतिबंध लगा दिया गया है? तो यह है साकिब अल हसन, बांग्लादेशी क्रिकेटर। केंद्रीय खेल मंत्री किरेन रिजिजू ने ओलंपिक 2024 और उसके बाद के एथलीटों के प्रशिक्षण के लिए किस प्रणाली को लॉन्च किया है? तो यह केंद्रीय एथलीट चोट प्रबंधन प्रणाली। सी एच ई एम एस का उद्देश्य यानी केंद्रीय एथलीट चोट प्रबंध प्रणाली का जो उद्देश्य है वह एथलीट की खेल मैदान के निकटतम उत्तम खेल चोट प्रबंधन सहायता प्रदान करना है। देश भर के एथलीटों के लिए उपयुक्त चोट उपचार प्रोटोकॉल की एक समान बनाने में मदद करेगा और यह योजना उन एथलीटों की मदद के साथ शुरू होगी जो टारगेट ओलंपिक पोडियम योजना दैट इज टॉप्स विकास समूह का हिस्सा है और जिनकी ओलंपिक 2024 और उसके बाद में भाग लेने की उम्मीद है। तो दोस्तों, आज की ये रहे टॉप current affairs. तो दोस्तों, अगर हमारी वीडियो आपको अच्छी लगी है तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने दोस्तों के साथ शेयर करें, कमेंट करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thanks for watching.